Hello viewers, welcome to my channel simple and easy classes. BSc से जुड़ी सभी इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज का टॉपिक है Gundhi Bug. तो ये एग्ज़ाम में किस तरह पूछा जाता है और कब कब आया है ये मैं आपको बताती हूँ। ये कुछ इस तरह पूछा जाता है, Leptocorisa varicornis की लाइफ साइकिल एंड कंट्रोल को एक्सप्लेन कीजिए। Describe the life cycle, damage caused and control of Gundhi bug. यह आया है आपका ट्वेंटी, टू थाउजेंड ट्वेंटी में शॉर्ट में आया था, फिफ्टीन में शॉर्ट में आया था, सिक्सटीन में शॉर्ट में आया था और सेवनटीन और एटीन में ये लॉन्ग में आया था। ये एग्ज़ाम में आने वाला सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। फिर Gundhi Bug, Leptocorisa varicornis को जनरली Gundhi Bug कहते हैं। इसका जो नेम होता है वो Leptocorisa varicornis होता है। Classification phylum Arthropoda, class Insecta, order Hemiptera, genus Leptocorisa और स्पीशीज वेरिकॉर्निस। डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन ये कहाँ कहाँ मिलता है तो यह है widely India and tropical and sub tropical region Uttar Pradesh में मेनली मिलता है। यह पैडी क्रॉप्स पर इन्फेक्ट करता है। पैडी क्रॉप्स क्या होते हैं? पैडी क्रॉप्स ये होते हैं आपका चावल, धान, ये जितनी भी क्रॉप्स होती हैं इसे हम पैडी क्रॉप्स कहते हैं। तो ये इन्हीं पर मेनली इन्फेक्ट करता है, इसीलिए इसको राइस बग भी कहते हैं। इसका स्ट्रक्चर, यह ग्रीन ब्राउन कलर का होता है और टू सेंटीमीटर लॉन्ग और स्लिम होता है। ये स्लिम इंसेक्ट होता है। इसमें three pair of legs, three pair of legs, four jointed antennae, three jointed tarsi, one pair of compound eyes present होती हैं। फीमेल बॉडी मेल के कंपैरिजन में चौड़ी होती है। इनके mouth part sucking and piercing type के होते हैं। सकिंग एंड पियर्सिंग मतलब सकिंग ये चूसने के काम आते हैं और पियर्सिंग मतलब ये भेदने के काम आते हैं। ये इसका स्ट्रक्चर है। स्ट्रक्चर में आप देख सकते हैं कि यहाँ से थोड़ा सा स्लिम होता है। इसके वन पेयर ऑफ ये एंटीनी है, ये कंपाउंड आइज हैं इसकी, और ये इसके थ्री पेयर ऑफ लेग्स हैं। यह बहुत ही अनप्लीसेंट स्मेल उत्पन्न करती है, इसलिए इसे Gundhi Bug कहते हैं। अनप्लीसेंट मतलब ये बहुत ही गंदी सी स्मेल उत्पन्न करती है, इसलिए इसे Gundhi Bug कहते हैं। इसकी लाइफ साइकिल होती है, यह पूरे साल, पूरे वर्ष रिप्रोडक्शन करती है तथा अगस्त से अक्टूबर के बीच पैडी क्रॉप्स पर इन्फेक्ट करती है। वैसे तो ये पूरे साल रिप्रोडक्शन करेगी, लेकिन अगस्त से अक्टूबर के बीच ये पैडी क्रॉप्स पर इन्फेक्ट करती है। इसकी फीमेल धान की लीव्स पर एग देती हैं। इसकी फीमेल एग देती हैं। इस टाइप से ये जब लीव्स पर एग देती हैं तो ये एक लाइन में होते हैं, पूरे एक सीक्वेंस में होते हैं। एट से ट्वेंटी एग्स होते हैं। ये एग्स एक स्टिकी मटेरियल के साथ लीव्स पर चिपके रहते हैं। एक स्टिकी मटेरियल के द्वारा ये चिपके रहते हैं तथा सेवन से एट डेज में हैचिंग होती है। सात से आठ दिन में हैचिंग होती है और हैचिंग से जो है वो निम्फ बनता है। यहाँ निम्फ बनेगा। जो निम्फ होता है वो कैसा होता है? तो निम्फ लॉन्गर लेग वाला होता है, येलो ग्रीन कलर का होता है और इसके विंग्स नहीं होते हैं। पंद्रह से अट्ठारह दिन में, फिफ्टीन टू एटीन डेज़ में ये निम्फ से एडल्ट बनाते हैं। इसकी कंप्लीट लाइफ साइकिल फोर से फाइव वीक की होती है। इसकी जो कंप्लीट लाइफ साइकिल होगी वो चार से पाँच वीक में कंप्लीट हो जाती है। यह पेस्ट जुलाई से नवंबर तक रिप्रोडक्शन करता है, फिर नवंबर से फरवरी तक रेस्टिंग स्टेज में रहता है और फिर मार्च से जून के बीच ग्रास पर फीडिंग करता है। ये इसकी लाइफ साइकिल है। ये एडल्ट है, एडल्ट से यहाँ पे इसने एग्स दिए। ये एग्स आप देख सकते हैं पूरे सीक्वेंस में लाइन से लगे हुए हैं। ये सेवन से एट दिन में हैचिंग करते हैं और हैचिंग के बाद निम्फ बनाते हैं। फिर nymph to adult in fifteen to twenty days. Nymph से जो एडल्ट है वो फिफ्टीन से ट्वेंटी डेज़ में बन जाता है। ये देखिए, ये एडल्ट, इससे ये एग आए और ये एग से यहाँ निम्फ बना और निम्फ से ये फिर से एडल्ट बन गया। डैमेज, यह चावल तथा धान का रस चूसकर उसे बेकार कर देते हैं, उससे धान पूरा विकसित नहीं हो पाता, इसके कारण फंगस भी लग जाती है। कंट्रोल, कीटों को जाल द्वारा पकड़कर नष्ट कर देना चाहिए या point two five percent B S C का छिड़काव करना चाहिए, डीडीटी का point two five percent use करना चाहिए। अगर आप अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you.